एक सच्ची घटना से शुरू करते हैं। जैन धर्म के प्रभावक आचार्य हुए हैं मानतुंग सूरी। एक बार कर्मों के घोर उदय के कारण मानतुंग सूरी को मस्तिष्क में भयंकर पीड़ा होने लगी। तेज सिर दर्द के कारण उन्होंने धरणेंद्र देव का स्मरण किया और पूछा, देव, क्या मैं अनशन ग्रहण कर लूँ? मेरे सिर में भयंकर दर्द रहता है। अनशन यानी आजीवन के लिए खाना पीना छोड़ देना। तब धरणेंद्र देव ने आचार्य मानतुंग सूरी से कहा, अभी आप अनशन न ले, खाना पीना न छोड़े। आपका आयुष्य अभी लंबा है और आपके द्वारा कई महान कार्य होने बाकी है। आपके द्वारा कई लोकोपकार होंगे, इसलिए अनशन के बारे में न सोचें। आपका कर्म क्षीण होगा और आप बहुत जल्द सिर दर्द से स्वस्थ हो जाएंगे। ये बोलने के बाद धरणेंद्र देव ने आचार्य मानतुंग सूरी को अठारह अक्षरों वाला एक मंत्र दिया और कहा, इस मंत्र के स्मरण से नौ रोगों का नाश होगा और आप बहुत जल्द स्वस्थ हो जाएंगे। ये मंत्र देने के बाद धरणेंद्र देव अदृश्य हो गए। इस मंत्र के प्रभाव से आचार्य मानतुंग सूरी एकदम से स्वस्थ हो गए और कमल की तरह खिल गए। तो अब जानते हैं वो मंत्र जो धरणेंद्र देव ने मानतुंग सूरी को स्वस्थ होने के लिए दिया था। तो मंत्र है नमियुन पास विसहर वसह जिन फुलिंग। ये मूल मंत्र है। पर उत्तरवर्ती आचार्यों ने इस मूल मंत्र को कई बीज मंत्रों से परिवेष्टित कर दिया, जो इस प्रकार है। ओम ह्रीं श्रीं अरहम नमियुन पास विसहर वसह जिन फुलिंग ह्रीं श्रीं नमः। फिर से एक बार उच्चारण कर देते हैं। ओम ह्रीं श्रीं अरहम नमियुन पास विसहर वसह जिन फुलिंग ह्रीं श्रीं नमः। तो जब व्यक्ति के व्यक्तित्व में दम होता है तो देवता भी चाहते हैं उनकी सहायता करना, उन्हें सहयोग करना, ताकि ऐसे नेक आचार्य खुद के साथ दूसरों का भी भला कर सकें। तो कितने लोगों को देव दर्शन हुआ है या अनुभव हुआ है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।